Good morning students, welcome to English Pur class. Friends, English Pur class में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज की क्लास में हम बताने वाले हैं कि यदि डायरेक्ट स्पीच के रिपोर्टेड स्पीच में, आपको पता है रिपोर्टेड स्पीच में जो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर कोई चीज़ रहता है उसको रिपोर्टेड स्पीच बोलते हैं। तो उस इन्वर्टेड कॉमा के अंदर अगर इस तरह के वर्ड्स रहते हैं, मान लीजिए ओह आ गया या वेल आ गया या ओके आ गया, इस तरह के कुछ वर्ड्स आ गए, तो आप उसको इनडायरेक्ट स्पीच में कैसे चेंज करते हैं उसको हम आपको लिख कर अभी बता रहे हैं कि आप उसको कैसे चेंज करते हैं। तो आइए फ्रेंड्स हम देखते हैं, यदि डायरेक्ट स्पीच के रिपोर्टेड स्पीच में अगर ओ आ जाता है या वेल आ जाता है, इस तरह का सेंटेंस आ जाता है। जैसे मान लीजिए आ गया कि he said to me, उसने मुझसे कहा, ओके है ना, I can do it, okay I can do it. तो आप इसको कैसे चेंज करेंगे, ठीक है ना। तो सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, ही लिखेंगे, और सेड टू के जगह पर क्या लिखते हैं, टोल्ड लिखते हैं। क्या लिखते हैं फ्रेंड्स, टोल्ड लिखते हैं। इसके बाद मी का मी लिखेंगे, इन्वर्टेड कॉमा को हटाकर डैट का यूज करते हैं फ्रेंड्स। इसका प्रयोग करते हैं डैट का। यदि इन्वर्टेड कॉमा के स्थान पर, इन्वर्टेड कॉमा के अंदर अगर इस तरह का वर्ड आता है, जैसे वर्ड्स अगर आते हैं, ओके आ गया, वेल आ गया, तो उसको डायरेक्ट हम क्या करते हैं, हटा देते हैं, उसको हटा देते हैं। उसके बाद पर्सन चेंज करते हैं, फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, तो यहाँ ही लिखा है तो ही लिखते हैं। और कैन का पास्ट टेंस क्या होता है, कुड होता है, तो COULD could लिखते हैं। उसके बाद से डू है तो डू लिखते हैं, it third person है, नो चेंज तो नो चेंज करते हैं। तो इस तरह का एग्जाम्पल कुछ आपके सामने मैंने रखा। आइए कुछ और एग्जाम्पल आपको मैं दिखा रहा हूँ कॉपी पर लिखकर जो आपको कैसे चेंज करना है, ठीक है friends. Once again let's we see, अगर डायरेक्ट स्पीच के इन्वर्टेड कॉमा के अंदर ओ रहता है, वेल रहता है, ओके रहता है, एक्सेट्रा, मतलब और कोई चीज़ वर्ड्स रहते हैं फ्रेंड्स, है ना, तो इनडायरेक्ट स्पीच में बदलते समय उसे हटा देते हैं। सिंपल सी बात आपको याद रखना है, उसे क्या करते हैं फ्रेंड्स, हटा देते हैं, ठीक है ना। अब आइए हम एग्जाम्पल देखते हैं। लिखा है संजय सेड वेल, वेल के बाद से कॉमा लिखा है। क्या फ्रेंड्स, वेल के बाद से कॉमा लिखा है। Sanjay said well Seema you can take it. तो सबसे पहले लिखेंगे संजय टोल्ड सीमा। अब कहेंगे सीमा कहाँ से आ गया। जब भी रिपोर्टेड स्पीच में अगर इस तरह का कुछ वर्ड दिया रहता है, है ना, और उसके बाद कॉमा दिया रहता है, इसका मतलब समझेंगे संजय सेड टू सीमा, यहाँ से आपका फिर सब्जेक्ट से शुरू होता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसको आपको याद रखना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए इन्वर्टेड कॉमा शुरू हुआ और यहाँ आ गया राम, और उसके बाद से कॉमा आ गया, I can help you. तो आप समझेंगे कि संजय सेड टू राम, इस तरह से आपको ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ देखिए सेंटेंस था Sanjay said well Seema you can take it, तो आप इसको कैसे बनाएंगे, Sanjay told Seema, invert comma को हटाएंगे तो that, already मैंने आपको बताया कि वेल रहेगा, ओके रहेगा, डैट रहेगा, कुछ भी रहेगा, इन्वर्ट कोमा को अंदर तो हटा देना है, तो डैट लिख दिए। और सेकेंड पर्सन ऑब्जेक्ट अनुसार, तो सेकेंड पर्सन यहाँ ऑब्जेक्ट सीमा है तो सीमा का सी हो जाएगा, कैन का could, take it. तो आप इस तरह से इसको इनडायरेक्ट स्पीच बना देंगे, Sanjay told Seema that she could take it. Okay friends, मैं उम्मीद करूँ कि आपको समझ में आ रहा है, नहीं आ रहा तो फिर मेरे कमेंट्स में लिखिए, मैं आपको फिर से बता दूंगा। अब आइए देखिए नीचे लिखा हुआ है I have committed my work, I have completed my work, he said, उसने कहा। अब मान लीजिए कि यहाँ इधर रिपोर्टिंग स्पीच है, इधर रिपोर्टेड स्पीच। उसने कहा कि मैंने अपना काम कंप्लीट कर दिया, तो he told that he had completed his work, ठीक है ना friends. I am always ready to help you, she said to me, I am always ready to help you, she said to me, तो she told me that she was always ready to help me. तो इस तरह से ओके आ जाएगा या आपका वो आ जाए, तो आपको बस ध्यान इतना रखना है कि इनडायरेक्ट स्पीच में जब चेंज करने चलेंगे तो आप उस चीज़ को इग्नोर कर देंगे, हटा देंगे, और बाकी जो पर्सन चेंज करना जानते हैं उसको आप चेंज कर लेंगे फ्रेंड्स, ठीक है ना। तो आज का क्लास आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइए फ्रेंड्स, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कर दीजिए। हाँ, यदि आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ आप अभी कर लीजिए, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स।